हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका BLegend में। इस वीडियो में four by four Rubik's cube को कैसे सॉल्व करें इसका फुल मेथड बताने वाला हूँ, तो वीडियो के अंत तक जरूर देखें। Without wasting time let's get started. Four by four Rubik's cube solve करने का सबसे फर्स्ट स्टेप है सेंटर्स पेयरिंग। तो हम सेंटर्स को पेयर करेंगे। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ वाइट से और प्रेफर करता हूँ आप भी वाइट से स्टार्ट कीजिए, जिससे कि हम इजीली कोऑर्डिनेट कर पाए। तो ये पूरा इंट्यूटिव प्रोसेस है, इसके अंदर कोई भी एल्गोरिदम नहीं है। एक वाइट हमें यहाँ दिख रहा है, एक वाइट यहाँ पे है, तो हम इसे ईजिली एक बार में कन्वर्ट कर देंगे। और अभी सेकंड पीसेस देखते हैं, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है वाइट, तो इसे भी हम बार में कन्वर्ट कर लेंगे कुछ इस तरह। और अभी आपको दो बार मिल चुके हैं, तो आप इजीली इसे अटैच कर सकते हैं इस तरह। और अभी हम इसके अपोजिट जो कलर होगा उसे सॉल्व करेंगे। वाइट के अपोजिट होता है येलो, तो येलो को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे एक डायगोनल है, यहाँ पे एक डायगोनल है, तो हमें इसे बार में कन्वर्ट करना है। तो पहले एक बार से स्टार्ट करेंगे, एक पीस यहाँ है वाइट और एक पीस यहाँ पे है। ये एक बार में कन्वर्ट हो गया, तो अभी इसे वर्टिकल रख देंगे जिससे कि ये सेव हो जाए। और अभी एक पीस यहाँ है, एक पीस यहाँ है, तो इसे भी हम सेम तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले इसे बार में कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद इसे वर्टिकल रख देंगे जिससे कि ये स्क्रैम्बल ना हो वापस से, और फिर वाइट वाले को रिकवर कर लेंगे। इस तरह हमारे पास दो बार हो चुके हैं। तो अभी इसे हम डायरेक्टली इंसर्ट नहीं कर सकते इस तरह, नहीं तो वाइट जो हमारा सेंटर है ये ब्रेक हो जाएगा। तो इसे थोड़ी ट्रिकी वे में करना है हमको। जो येलो येलो बार है इसे हमें एक ही लाइन में रखना है, और फिर जो फ्रंट वाला बार है इसे टॉप पे लेके जाना है, और जो अनसॉल्व पीसेस है इससे एक्सचेंज करना है, जिससे कि हमारा जो प्रीवियस वाला बार है वो अपनी प्लेस में आ जाए और दोनों भी सेंटर सॉल्व हो जाए। अभी ये तो हो गया। अभी हमारे पास जो बचे हुए फोर सेंटर्स है इन्हें सॉल्व करना है, और इसके लिए आपको कलर स्कीम याद रहनी चाहिए जो कि कुछ इस तरह है। अगर आप वाइट बॉटम में रखेंगे तो कलर स्कीम होती है ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन, रेड, इस तरह। तो अभी हमें जो फोर है इन्हें सॉल्व करना है, तो स्टार्ट करते हैं ब्लू वाले से। तो एक ब्लू यहाँ है, एक ब्लू यहाँ है, तो हम इसे इजीली एक बार में कन्वर्ट कर सकते हैं, और दूसरा भी अपने आप बार में कन्वर्ट हो गया लकीली। तो एक बार दो बार मिल गए हैं, तो इसे हम अटैच कर लेंगे कुछ इस तरह। तो अभी देखते हैं ब्लू के लेफ्ट में क्या आता है। तो ब्लू के लेफ्ट में आता है ऑरेंज, तो ऑरेंज से स्टार्ट करेंगे। एक हमारे पास पहले से बार है, तो इसे वर्टिकली रख देंगे हम, जिससे कि दोनों स्लाइसेस को हम इजीली मूव कर सकें। तो यहाँ पे एक ऑरेंज है, यहाँ पे एक ऑरेंज है, तो इससे पहले हम एक बार में कन्वर्ट कर देंगे। और अभी आप देख सकते हैं जो ब्लू है ये ब्रेक हो चुका है, तो इसे भी हम वर्टिकली रख देंगे जिससे कि हम ब्लू को रिस्टोर कर सकें। अभी हमारे पास दो ऑरेंज स्लाइसेस है, तो इसे वर्टिकली रख देंगे हम कुछ इस तरह और एक ही लाइन में, और जो फ्रंट में उसके टॉप पे लाएंगे, एक्सचेंज करेंगे अनसॉल्व पीसेस से, और उसके बाद अंडू कर देंगे जिससे कि ये सॉल्व हो जाएगा। ये तो इतना इजी था। अभी लास्ट का जो है टू सेंटर्स, ये थोड़ी सी ट्रिकी है।
तो जो लास्ट के टू सेंटर्स है इसकी कलर स्कीम हम देख लेते हैं। तो ऑरेंज के लेफ्ट में आता है ग्रीन, तो यहाँ पे एक ग्रीन आना चाहिए। तो ये जो ग्रीन बार दिख रहा है इसको हम ये वाले फेस पे लेके आ जाएंगे कुछ इस तरह। एक बार ये, ये फेस में आ गया है तो इसको एक्सचेंज करेंगे अनसॉल्व पीसेस से, और अभी जो हमारे ये ऑरेंज और ब्लू है इसको रिस्टोर कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं खाली एक एक सेंटर ही बचे हुए हैं सॉल्व करने के। तो इसको इस सीक्वेंस में रखेंगे। यहाँ पे है रेड और ग्रीन, तो यहाँ पे भी हम रेड और ग्रीन रखेंगे जिससे कि ये मैच हो सके कुछ इस तरह। एक बार ये पैरअप हो गया है तो इसको हम वर्टिकली रख देंगे और इस तरह रखेंगे कि जो ग्रीन वाला जो बॉटम में है हमारे पास ग्रीन, तो ये ग्रीन बार राइट साइड में रहे जिससे कि हम इसे रिस्टोर कर सके कुछ इस तरह। ये इजी पार्ट था सेंटर्स का। अभी नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं जो है एजेस। स्टेप टू है Edge pairing, और Edge pairing आप टू वेज में कर सकते हैं। फर्स्ट वे कुछ इस तरह है कि आपको दोनों भी एज पीसेस को अपोजिट रखना है और अपोजिट स्लाइस में रखना है। ये है वाइट और ग्रीन, ये है वाइट और ग्रीन। मैंने एक को लेफ्ट में रखा हो और एक को राइट में रखा हो और दोनों भी अपोजिट प्लेस पे है। तो आपको क्या करना है, अभी पैरअप करना है इसको ईजीली। और अभी आप इसको राइट में भी मूव कर सकते हैं, लेफ्ट में मूव कर सकते हैं। मैं मूव कर रहा हूँ राइट में। और एक बार मूव करने के बाद आपको कोई भी अनसॉल्व पैर से, यहाँ पे तीन अनसॉल्व पैर है तो मैं किसी भी एक से इसे एक्सचेंज कर लूँगा जिससे कि ये सेव हो जाए, और फिर अंडू कर लूँगा जिससे कि हम अभी सेंटर्स को रिस्टोर कर सकते हैं। रिस्टोर करने के बाद अभी आप देख सकते हैं ये ग्रीन और वाइट वाला पैर हमारा सेव हो चुका है। और अभी दूसरे केस पे चलते हैं। सेकंड केस में भी एजेस अपने अपोजिट प्लेस में होगी बट सेम स्लाइस में होगी अनलाइक फर्स्ट केस। तो आपको इसमें क्या करना है, एक को फ्रंट में रखना है और एक को बैक में रखना है, और फिर फ्रंट वाले को टू टाइम्स मूव करना है, मीन्स वन एटी डिग्री। और अभी ये वाला जो अपोजिट वाला पीस है इसको आप सिंपली वन एटी डिग्री इसको भी मूव कर दीजिए जिससे कि ये दोनों पैर हो सके। एक बार वापस से बता देता हूँ, आपको एक फ्रंट में रखना है, एक बैक में रखना है, और फिर जो फ्रंट वाला है इसको फ्रंट वाली लेयर को वन एटी डिग्री मूव करना है, और ये जो बैक वाला है इसको भी वन एटी डिग्री मूव करना है इस तरह, जिससे कि ये पैर अप हो जाएगा। और एक बार ये पैर हो गया तो इसको राइट या लेफ्ट कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। मैं लेफ्ट में मूव कर रहा हूँ इस बार। और अभी यहाँ पे दो अनसॉल्व पीसेस है, तो कोई भी एक अनसॉल्व पीस से इसे एक्सचेंज कर लीजिए और फिर अंडू कर लीजिए जिससे कि हम अपने सेंटर्स को रिस्टोर कर सकें। और अभी आप देख सकते हैं हमारे पास टू एजेस सॉल्व है, तो बाकी के एजेस को भी सेम सॉल्व करना है, बस लास्ट में टू एजेस हो में भी बच सकते हैं सॉल्व करने के। वो थोड़े से ट्रिकी केस है, वो आपको बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने सारी एजेस को सॉल्व कर दिया हुआ एक्सेप्ट these two edges. तो ये फिफ्टी परसेंट चांस से हो सकता है कि आपका सॉल्व हो गया हो, और हो सकता है आपको ये केस मिला हो जो कि मुझे मिला है। तो आपको इस केस में क्या करना है, ये थोड़ा सा ट्रिकी है। अगर आप इसे सॉल्व करेंगे कुछ जैसे कि मैंने आपको बताया था Edge pairing के टाइम पे एक को मैंने एज पेयर कर दिया, तो अभी इससे एक्सचेंज करने के लिए आपको कोई भी दूसरा एज मिलेगा ही नहीं, क्योंकि ये दो ही एजेस अभी अनसॉल्व है। तो आपको इसको इस तरह प्लेस करना है क्या दोनों एजेस सेम स्लाइस में, जैसे कि ये है येलो और ग्रीन, ये भी है येलो और ग्रीन, तो सेम स्लाइस में रखना है। ये है ग्रीन और वाइट, ग्रीन और वाइट सेम स्लाइस में रखना है। और अभी मिडल वाली जो लेयर है इसे आपको राइट में मूव करना है कुछ इस तरह, और ये एल्गोरिदम यूज़ करना है R U R prime F R prime F prime R, और उसके बाद सारे सेंटर्स को रिकवर कर लेना है। इससे आप देख सकते हैं ये टू एजेस भी सॉल्व हो चुके हैं। तो Edge pairing इससे हमारी कंप्लीट हो जाती है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। स्टेप थ्री में हमें four by four Rubik's cube को three by three Rubik's cube की तरह ही सॉल्व करना है, बिकॉज हमने सारी एजेस और सेंटर्स को पेयरअप कर लिया है। तो अभी एक three by three Rubik's cube में ही कन्वर्ट हो चुका है। तो जैसे कि हम इसे सॉल्व करते हैं, एक normal three by three Rubik's cube को सेम सॉल्व करेंगे। और अगर आपको three by three Rubik's cube solve करना नहीं आता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ three by three Rubik's cube के ट्यूटोरियल की, आप उसे चेकआउट कर लीजिए। ये पार्ट इसमें स्किप कर रहा हूँ मैं three by three Rubik's cube का, बिकॉज मैंने ये पहली वाली वीडियो में कवर कर चुका हूँ। तो एक normal three by three Rubik's cube की तरह इसे मैं सॉल्व करता हूँ फर्स्ट। तो फर्स्ट टू लेयर्स तक के मैंने इसे सॉल्व कर दिया, और जो लास्ट का पी एल एल और O L L advance method के लिए और क्रॉस बिगनर्स मेथड के लिए इसमें आपको एक पैरिटी मिल सकती है, जो कुछ इस तरह इसको पैरिटी में कन्वर्ट करता हूँ। मुझे अभी पैरिटी मिली नहीं है। तो ये है पैरिटी जो एक normal three by three Rubik's cube में आपको देखने नहीं मिलेगी। और यहाँ पे आपको पैरिटी जब भी आएगी तो इस तरह का ही केस मिलेगा, या तो एक ही पैर आपको सॉल्व मिलेगा या थ्री पैर इस तरह सॉल्व मिलेंगे। एक पैर फ्लिप मिलेगा पैरिटी के टाइम पे। अगर आपको एक ही पैर सॉल्व मिला है मीन्स बाकी सब भी फ्लिप है, तो जो F R U R prime U prime F prime वाला एल्गोरिदम है वो कहीं से भी यूज़ कीजिए, ये केस आपको मिल जाएगा। और जो फ्लिप करना है आपको एज, उसको फ्रंट में रखना और ये एल्गोरिदम यूज़ कीजिए आर, और इस टाइम आर होगा ये टू लेयर्स और यू होगा ये सिंगल लेयर। ओके, तो आर यू टू, उसके बाद होल्डिंग पोजीशन चेंज करना है, जो आपको स्क्रीन पे एक्स दिखा रहा रहेगा, जो फ्रंट है उसको टॉप लेयर पे लेके आ जाना है इस तरह। Then again R U two R U two R prime U two L U two R prime U two R U two R prime U two R prime, जिससे कि ये क्रॉस हमारा सॉल्व हो जाएगा। अगर आप सी फॉप मेथड यूज़ करते हैं तो आपको ये पैरिटी मिलेगी पी एल एल में, जो कि कुछ इस तरह है, जो आपको एक normal three by three Rubik's cube में नहीं देखने मिलेगी। तो ऑरेंज को यहाँ जाना है और ग्रीन को ये साइड जाना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कोई भी एक पैर जो सॉल्व करना है वो पैर को आपको फ्रंट में रखना है, रैंडमली कोई भी आप रख सकते हैं, और फिर ये एल्गोरिदम यूज़ करना है। और इस एल्गोरिदम में आर मीन्स ये जो बीच की आपको लाइन दिख रही है स्लाइस, उसको हम आर अज्यूम करेंगे। R two U two R two small U two means these two layers, R two small U two. इससे ये कन्वर्ट हो जाएगा एक फैमिलियर केस में जो आपको पता होगा पी एल एल का, तो इसे आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं। जो P L L parity algorithm आपको बताया वो असल में करता क्या है, ये जो आपको टू पीसेस दिख रही है और बैक में जो पीसेस है इन दोनों को एक्सचेंज कर लेता है। मैं यहाँ पे वही एल्गोरिदम अप्लाई करता हूँ, तो अभी आप देख सकते हैं ये दोनों एजेस को इसने एक्सचेंज कर लिया है। तो ये इस तरह ही काम करता है और ये पॉपअप हो गया है, ये दोनों को फ्लिप कर देता है। तो अभी चलते हैं बिगनर्स मेथड में कौन सी पैरिटी आती है लास्ट केस में। अगर आप बिगनर्स मेथड से सॉल्व कर रहे हैं four by four Rubik's cube को, तो आपको कुछ ऐसा फेस मिलेगा लास्ट में। इसका ही मतलब होती है पैरिटी। कि आप देख सकते हैं दो पीसेस सॉल्व है और दो पीसेस अनसॉल्व है, जो कि एक normal three by three Rubik's cube में नहीं होती है। तो आपको पैरिटी का एल्गोरिदम यूज़ करना है जो मैंने पी एल एल के लिए बताया था, सेम एल्गोरिदम है। R two U two R two U small U two R two small U two. और अभी आपको फिर से सेम सॉल्व करना है एक normal three by three Rubik's cube की तरह। और अभी आप देख सकते हैं सारे पीसेस अपने राइट प्लेस में आ गई है, तो इसका मतलब है पैरिटी सॉल्व हो चुकी है। तो इस तरह आप four by four Rubik's cube को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको किसी भी स्टेप में कोई भी डिफिकल्टी या कंफ्यूजन हो तो make sure to comment down, में सब कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की Rubik's cube की डेमोज, ट्यूटोरियल्स और अनबॉक्सिंग के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.